यूं तो मौका होली का है, पर मौसम चुनाव का। ऐसे में सियासत का रंग और ढंग दोनों ही बदल गया है। नेताजी मीडिया के सामने कहते कुछ हैं, पर्दे के पीछे कुछ और, और इन सब के बीच गठबंधन की गाड़ी सीट बंटवारे के ब्रेकर पर आकर अटक गई है। अब बिहार को ही ले लीजिए आप, जब पूरे देश पर होली का खुमार चढ़ा हुआ है, बिहार में RJD और कांग्रेस के बीच सीट बंटवारे वाले समीकरण पर खटास वाला रंग चढ़ने लगा है।
तो आप पूर्णिया से लड़ेंगे?
बिल्कुल लड़ेंगे। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हमको लोकसभा लड़ाएंगे तो बिल्कुल लड़ेंगे।
दुनिया छोड़ देंगे, पूर्णिया नहीं छोड़।
क्योंकि फर्स्ट फेज बहुत करीब था और होली की छुट्टियां थी, वो सब हम लोग उसको मिल बैठ करके सुलझा रहे हैं।
लालटेन वाली पार्टी के नेताजी गठबंधन में ऑल is well वाली फीलिंग ले रहे हैं। पिछले कई दिनों से ढिंढोरा पीट पीट कर बता रहे हैं कि बिहार में हाथ के चुनाव निशान वाली पार्टी के साथ सीटों का समीकरण आज बनने वाला है, कल बनने वाला है, लेकिन गठबंधन बनेगा कैसे खुद बूझ नहीं पा रहे। कमाल तो ये है कि इन्हीं की पार्टी के नेता और कार्यकर्ता जिस सीट पर दावा ठोक रहे हैं, उसी सीट पर दावा हाथ के चुनाव निशान वाली ग्रैंड ओल्ड पार्टी कांग्रेस का भी है। बिहार की पूर्णिया सीट पर RJD और कांग्रेस के बीच तलवारें खिंची हुई है। कैसे, सुनिए।
जीना यहाँ मरना यहाँ, तेरे सिवा जाना कहाँ। मैंने कल ट्वीट भी कर दिया है कि पूर्णिया दुनिया छोड़ देंगे, पूर्णिया ना छोड़े। जो भी जिम्मेदारी नेतृत्व देगी उस कर्तव्य का निर्वहन करेंगे। विश्वास मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण है। चुनाव लड़ना होगा तो सिर्फ पूर्णिया से लड़ेंगे, कहीं और से नहीं।
हमारे जनता जो है तैयार है, पूर्णिया का जनता, और बिल्कुल एकदम एड़ी चोटी लगा करके हमारे जनता बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि कब आप आइएगा मैदान में। हम लोग बिल्कुल तैयार हैं,
तो आप पूर्णिया से लड़ेंगे?
बिल्कुल लड़ेंगे। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हमको लोकसभा लड़ाएंगे तो बिल्कुल लड़ेंगे।
तो भैया, बिहार में महागठबंधन की गाड़ी सीटों के भंवरजाल में उलझ गई है। इधर के नेताजी, उधर के नेताजी रोज रोज मीडिया के माइक पर बात बनने का दावा ठोकते हैं, फिर चेहरे से कैमरा हटते ही अपनी अपनी पार्टी के पक्ष में हुंकार भरते हैं, क्योंकि सवाल सीट का है और सीट से आगे सत्ता का।
ये तो मैं पहले कह चुका हूँ कि गठबंधन धर्म का जो पालन होना चाहिए वो नहीं हो रहा, और क्यों नहीं हो रहा है इसका कारण तो बस वही बता सकते हैं।
इसका अंजाम क्या होगा?
देखिए साहब, हम लोगों ने एक तय किया है कि जितनी सीटें हमारे पास 2019 में थी उससे कम हम नहीं लेंगे इस बार, और नहीं लेंगे तो फिर समझौते के बारे में सोचेंगे कि आफ्टर ऑल ये समझौता जो है वो किसी आधार पर बेस्ड है, और वही आधार माना नहीं जा रहा है तो फिर समझौते का मतलब क्या हुआ।
समझ में आया ना? पूरे देश पर भले ही होली का खुमार चढ़ रहा है, लेकिन सियासत के गलियारों में चुनावी बयार जरा जोर से बह रही है। इतनी जोर से कि जैसे ही हाथ वाली पार्टी के झंडा बरदार निखिल कुमार ने सम्मानजनक सीट न मिलने पर गठबंधन में टूट का सिक्का उछाला, सीट बंटवारे से पहले प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर रही लालटेन चुनाव निशान वाली lalu yadav की पार्टी फौरन गठबंधन के ट्रैक पर आ गई। पहले मीटिंग के जरिए सीट बंटवारे का मुद्दा सुलझाने की बात कही, फिर बिना देर किए lalu yadav के सुपुत्र और बिहार के नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav दिल्ली रवाना हो गए सीट बंटवारे का रास्ता निकालने के वास्ते।
हम लोग पूरी तरह से विचारों पर आधारित संकल्पों के साथ और सम्मान के भाव के साथ जो इंडिया गठबंधन का निर्माण किए हैं और इंडिया गठबंधन को जिस तरह से जनता का विश्वास मिल रहा है वो स्पष्ट रूप से दिख रहा है और हम मजबूती के साथ अपने संकल्पों को लेकर के अपने विचारों के साथ आगे बढ़ रहे हैं।
तो साहब, बात घूम फिरकर वही है कि सीट बंटवारे पर वरिष्ठ नेताओं की मुलाकात होगी, फॉर्मूले पर बात होगी। tejashwi yadav भी इसीलिए पटना से उड़कर दिल्ली पहुंचे हैं। लेकिन हम आपको बता दें कि साहब, आरजेडी और कांग्रेस के बीच पेच फंसा कहां है। आरजेडी कांग्रेस को 7 से ज्यादा सीट देना नहीं चाहती। कटिहार, बेगूसराय और पूर्णिया सीट पर पेच फंसा हुआ है। इस पर आरजेडी ने बिहार की 40 में से 13 सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। बिहार में महागठबंधन की सहयोगी सीपीआई-एमएल ने आरा, काराकट, नालंदा सीट, सीपीएम ने खगड़िया सीट और वामपंथी पार्टी सीपीआई ने बेगूसराय सीट पर अपना उम्मीदवार उतार दिया है। आरजेडी और वामपंथी पार्टियों के इसी कदम ने कांग्रेस के पटना और दिल्ली के दफ्तर में बैठे नेता भड़के हुए हैं, क्योंकि भैया एक तो कांग्रेस कम से कम 10 सीट पर चुनाव लड़ना चाहती है, दूसरा वामपंथ का चोला उतार कांग्रेसी हुए कन्हैया कुमार की सीट सीपीआई ने फंसा दी है। सीपीआई बेगूसराय सीट छोड़ नहीं रही तो कांग्रेस कन्हैया कुमार के लिए हर हाल में बेगूसराय की सीट चाहती है। माने बिहार में कांग्रेस अपने सहयोगियों के बीच ही घिर गई है।
महागठबंधन में सीट बंटवारा तो हो ही नहीं रहा है, वहां तो मत फुटौवल हो रहा है। कोई सिंबल बांट दे रहा है, कोई रूस के दिल्ली चला जा रहा है, कोई रूस के दिल्ली से पटना आ रहा है, तो ये सब मत फुटौवल का काम वहां चल रहा है। तो ये जहां मत फुटौवल हो, छीना झपटी हो, वहां की बात क्या करना है।
बिहार के महागठबंधन में सीट वाले झमेले पर मजे ले रहे ई वाले नेताजी कुछ दिन पहले तक महागठबंधन के साथ थे, फिर 28 जनवरी को अचानक पाला बदलकर दूसरी तरफ आ गए, यानी एनडीए के खेमे में। वैसे बिहार में एनडीए के अंदर भी सीट वाला झमेला कुछ कम रोचक नहीं रहा। पहले भतीजा रूठा, फिर भतीजा माना तो चाचा रूठ गए। वो अभी रूठे ही हैं। हालांकि एनडीए से रूठे चाचा पशुपति पारस किधर जाएंगे, इधर ही रहेंगे या कूदकर महागठबंधन के साथ नया गठजोड़ बनाएंगे, अभी से कुछ कह नहीं सकते। वैसे होली का त्योहार है तो एक ही बात कहेंगे, बुरा न मानो होली है।
बिहार में गठबंधन की गाड़ी हिचकोले खा रही है तो महाराष्ट्र में सीट बंटवारे की उलझन सुलझ ही नहीं रही। इंडिया गठबंधन के महाराष्ट्र वर्जन यानी कि महाविकास अघाड़ी के नेता कह तो कई दिनों से रहे हैं कि मसला आज सुलझ जाएगा, कल सुलझ जाएगा, लेकिन कैसे सुलझेगा इस सवाल का जवाब उनके पास नहीं है। महाराष्ट्र में यही हाल एनडीए का भी है।
बैठ के बात कर रहे हैं हम लोग, चल रहा है, उसमें चर्चा चल रही है। वो जब अंतिम होगा तब हमें बताएंगे हुई, और गठबंधन का ये 2 दिन में क्लियर हो जाएगा।
देश की ग्रैंड ओल्ड पार्टी के महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले का टेप पिछले 20-25 दिनों से इसी एक बयान पर अटका हुआ है। ना वो इससे आगे बढ़ते हैं ना पीछे हटते हैं। वैसे महाराष्ट्र में गठबंधन की गाड़ी भी नाना पटोले के बयान की तरह ही एक ही जगह पर अटकी हुई है, मतलब सीट बंटवारा। इंडिया गठबंधन के महाराष्ट्र वर्जन यानी एमवीए के नेता पिछले एक महीने से मुंबई से दिल्ली की दूरी नाप रहे हैं। सीट बंटवारे के नाम पर हो रही मीटिंग में बढ़िया बढ़िया खाना चाप रहे हैं, चुनावी बयार को भांप रहे हैं, लेकिन सीट बंटवारे के फॉर्मूले के सवाल पर एक ही बयान अलाप रहे हैं।
वंचित, शोषित, पीड़ित, पिछड़ा, अति पिछड़ा जो वर्ग महाराष्ट्र में भी है, वो चाहता है कि इस बार तानाशाही को हम खत्म कर देंगे, इस बार हम एक साथ मिलकर संविधान की रक्षा करेंगे और जो संविधान के दुश्मन है उनके खिलाफ हम एकजुट होकर लड़ाई करेंगे। ये पूरे समाज की धारणा महाराष्ट्र में है।
उद्धव ठाकरे की पार्टी का झंडा उठाने वाले इन नेताजी के बयान पर ध्यान दीजिएगा, फिर ये बयान सुनिएगा।
महाविकास आघाड़ी का हिस्सा नहीं है, वो अलग आइडेंटिटी है और अलग आइडेंटिटी। ये तीनों का मामला जो है 15 सीटों पर अटका हुआ है। 10 सीटें जो है कांग्रेस और शिवसेना में फंसा है, 5 सीटें जो है वो तीनों में फंसा हुआ है। जब तक उनका फैसला नहीं होता तब तक हमारी बात कहाँ से आई।
बूझे आखिर महाराष्ट्र में गठबंधन वाली गाड़ी अटकी कहां है। अब आप ये भी जान लीजिए कि प्रकाश आंबेडकर की पार्टी महाराष्ट्र की कुछ ही सीटों पर असर रखती है, मगर उन्हें गठबंधन में कम से कम 3 सीटें चाहिए थी, जिस पर उद्धव ठाकरे की शिवसेना, शरद पवार की एनसीपी और कांग्रेस ने नो का सिग्नल दे दिया तो साहब रूठ गए, और रूठ गए सो रूठ गए। साहब ने कांग्रेस को 26 मार्च की डेडलाइन भी दे डाली। काहे बताएंगे, पहले बयान सुनिए।
26 तारीख को इनका कोई फैसला नहीं होता तो हम लोग अपनी पॉलिसी जो है वो डिक्लेयर करेंगे, हम इलेक्शन में क्या करना चाह रहे हैं वो। इसलिए हम लोग का पॉलिटिकल लाइन जो लेना है वो हम लोग ने ले चुके हैं। अब घिसे पीटे चीज़ों में हम लोग को कोई इंटरेस्ट नहीं है।
क्या 27 तारीख को प्रकाश आंबेडकर अकोला से फॉर्म भरने जा रहे हैं?
27 तारीख को मैं अपना फॉर्म भरने जा रहा हूँ और 26 तारीख आखिरी दिन होगा मेरे ख्याल से, जिस पे जो है वो हम लोग इनकी इंतज़ार करेंगे और अपनी पॉलिसी जो है वो डिक्लेयर करेंगे।
अब समझिए महाराष्ट्र में बहुजन का झंडा उठाए प्रकाश आंबेडकर आखिर क्यों 26 मार्च की डेडलाइन दे रहे हैं, क्योंकि पहले चरण में महाराष्ट्र की 5 सीटों पर मतदान होना है, जिन पर नामांकन की आखिरी तारीख 27 मार्च है। अब नेताजी भले ही बहुजन का झंडा उठाएं, लेकिन अपना सियासी नुकसान तो नहीं करेंगे। वैसे फायदे और नुकसान के गणित में एनडीए की नैया भी गोते लगा रही है। महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन की तरह ही एनडीए में भी सीट बंटवारे वाली बात अंजाम तक नहीं पहुंच रही। ये बात और है कि सीट बंटवारा फाइनल करने के लिए एनडीए के नेता मुंबई से दिल्ली तक जोर लगा रहे हैं। मीडिया के कैमरों पर ऑल is well वाली बतकही बतिया रहे हैं, लेकिन वास्तविक स्थिति क्या है उसी को छिपा रहे हैं।
महाविकास अघाड़ी भी आज बैठक कर रही है, उनके भी आज जो है सीट शेयरिंग पे फैसला आने की उम्मीद है।
देखिए, वो 2.5 महीने से बैठक कर रहे हैं, लेकिन उनका फैसला नहीं हुआ। हमने एक ही बैठक की, 80% फैसला कर दिया। अब दूसरी बैठक करेंगे, बचा हुआ 20% भी कर देंगे।
2014 से 2019 तक मुख्यमंत्री रहे और अब महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जो कह रहे हैं, समझ रहे हैं ना साहब, ऐसे बता रहे हैं जैसे सब कुछ तय हो गया हो, लेकिन कहानी इतनी आसान नहीं भैया। ऑल is well का दावा करने वाले ये नेताजी सीट बंटवारे का मसला सुलझाने के लिए लगातार दिल्ली के चक्कर लगा रहे हैं। खबर है कि देवेंद्र फडणवीस शनिवार को भी दिल्ली पहुंचे थे। लौटकर मुंबई पहुंचे तो सीएम आवास पर एनडीए में शामिल एकनाथ शिंदे और अजित पवार के साथ मीटिंग में बिजी हो गए। महाराष्ट्र में बीजेपी 20 सीटों पर उम्मीदवार घोषित कर चुकी है, जबकि 8 लोकसभा सीटों पर अभी भी पेच फंसा हुआ है। दिलचस्प है कि जिन 8 सीटों पर बात अटकी हुई है, उन पर गठबंधन का कोई भी दल पीछे हटना नहीं चाहता। शिरूर और मावल सीट पर एनसीपी और शिवसेना की दावेदारी है, जबकि नासिक सीट पर शिवसेना, एनसीपी और बीजेपी की दावेदारी है। बुल्ढाना, संभाजीनगर और रत्नागिरी सिंधुदुर्ग सीट न बीजेपी छोड़ना चाहती है और न शिवसेना। गढ़चिरौली और भंडारा गोदिया सीट पर एनसीपी और बीजेपी के बीच बात फंस गई है। तो साहब, लोकसभा चुनाव के पहले चरण के मतदान में महज 26 दिन बचे हैं और गठबंधन में सीट बंटवारे का मुद्दा है कि सुलझ ही नहीं रहा।
कहते हैं सियासत में कुछ भी स्थायी नहीं होता, ना साथी और ना विरोधी। मौजूदा वक्त में उत्तर प्रदेश की सियासत का रंग और ढंग भी कुछ ऐसा ही है। चुनाव के ऐलान से पहले तक समाजवादी पार्टी और अपना दल कमेरावादी एक साथ थे, लेकिन अब दोनों का ब्रेकअप हो गया है। नतीजा, सियासत की चुनावी बिसात पर भी अलगाव का रंग दिखाई देने लगा है।
ये लोग आपका साथ क्यों छोड़ जाते हैं?
साथ नहीं छोड़ रहे हैं, उनकी जो डिमांड्स हैं उनको मैं पूरा नहीं कर पा रहा हूं।
जयंत चौधरी के पाला बदलने की टीस अखिलेश यादव को अभी तक है, लेकिन विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी का साथ देने वाली अपना दल कमेरावादी के साथ छोड़ने पर अफसोस तक नहीं।
हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, चुनाव की तारीख आ गई, नॉमिनेशन होने वाले हैं और शुरू हो गए नॉमिनेशन। होली का त्यौहार मनाइए, फिर हम लोग आप सब मिलेंगे दोबारा। आपको फिक्र नहीं करनी चाहिए।
भैया इसी को सियासत कहते हैं। जब जो जरूरी लगा साथ ले लिया, गैर जरूरी लगा तो छोड़ दिया। अखिलेश यादव को गठबंधन में राहुल गांधी का साथ मिला है तो अब छोटे दल गैर जरूरी हो गए हैं। अखिलेश की भाषा में कहें तो गठबंधन 2022 का था, अब 2024 की बिसात अलग है, बात अलग है, इसलिए साथ अलग है।
वैसे समाजवादी पार्टी और अपना दल कमेरावादी के बीच ब्रेकअप की कहानी इतनी भर नहीं है। बताया तो ये भी जा रहा है कि अपना दल कमेरावादी अपने सिंबल पर लोकसभा सीट की डिमांड कर रही थी। दूसरा, समाजवादी पार्टी पर दबाव बनाने के लिए 3 सीटों पर अपने प्रत्याशी भी उतार दिए थे। हालांकि 23 मार्च को एक प्रेस रिलीज जारी कर अपना दल कमेरावादी ने प्रत्याशी वापस ले लिए, लेकिन तब तक देर हो गई थी। अब अपना दल कमेरावादी को नए साथी की तलाश है।
जब से इंडिया गठबंधन बना है तब से लगातार अपना दल को इंडिया गठबंधन के एक प्रमुख अंग के रूप में न्योता देकर के हमको हर बैठक में बुलाया गया और उस तारतम्य में जो भी हमारा डिस्कशन हमारे इंडिया अलायंस के पार्टनर समाजवादी पार्टी और इंडियन नेशनल कांग्रेस से हुआ, वही प्रस्तावित जो हमारी सीटें थी उनको हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष ने घोषित किया है। प्राथमिकता के तौर पर मिर्ज़ापुर, फूलपुर और कौशाम्बी सुरक्षित।
समझे ना, ये वही पल्लवी पटेल हैं जो समाजवादी पार्टी के साथ थीं तो बीजेपी को पानी पी पी कर कोसती थीं। अब समाजवादी पार्टी से नाता टूटा है तो उन्हें बीजेपी के नेतृत्व वाले गठबंधन में जाने से भी गुरेज नहीं। वैसे पल्लवी पटेल की बहन अनुप्रिया पटेल की पार्टी अपना दल सोनेलाल पहले से ही एनडीए के साथ है। जब पूरे देश पर होली का खुमार चढ़ रहा है, सियासत चुनावी रंग में डूब गई है। राजनीतिक वफा और दगा देने की कहानियां आम हैं और किस्से तमाम हैं। एक और पल्लवी पटेल अखिलेश यादव पर तोहमत मढ़ रही हैं तो कल तक अखिलेश यादव के साथ मंच साझा करने वाले आजाद समाज पार्टी के मुखिया चंद्रशेखर भी बागी हो चले हैं। साहब कह रहे हैं कि अखिलेश यादव ने वादा नहीं निभाया।
सुनने में ये बात आ रही थी कि अखिलेश यादव यहाँ पे आपको लड़ाना चाहते हैं, क्या रहा फिर कि भाई एकदम मनोज कुमार को उतार दिया मैदान में?
अब उनकी इच्छा है, बात तो मेरी होती रहती है।
बात हुई थी आपकी? अच्छा, ऐसे कहा था कभी कि भाई हाँ आप लड़ लीजिएगा?
तो 1.5 साल पहले हाँ की थी। मैं जब भी एक पार्टी आज़ाद देते तो मैं सब लोगों को बताऊंगा कि 1.5 साल पहले मुझसे उन्होंने वादा किया था कि आप जाके नगीना, उन्होंने मुझसे पूछा था कि आप क्या करोगे आप, तो मैंने उनसे कहा था कि मैं नगीना चुनाव लड़ना चाहता हूँ, मैं अपने लोगों की आवाज़ बनना चाहता हूँ।
हम्म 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 हम्म।
तो नेताजी को इस बात का गम खाया जा रहा है कि अखिलेश यादव ने वादा तोड़ दिया। कोई इन्हें बताए कि सियासत में वादे किए ही जाते हैं तोड़ने के लिए। होली का त्योहार है, खुशियां मनाइए, अबीर गुलाल उड़ाइए और जोर से बोलिए, बुरा न मानो होली है।